कुंडली कुंडली अपनी कुंडली जानलो पत्नी की कुंडली मा की कुंडली दीदी की कुंडली भाई की कुंडली अपनी प्रेमिका की कुंडली तुम कौन हो भाई देखने में एकदम लाल लाल टमेटो की तरह दिख रहे हो किसकी कुंडली देखनी है मा की अपनी या लड़की की मेरी प्रेमिका की कुंडली देखिए तुमें तो देखते ही मैं समझ गई थी जरूर प्यार का मामला होगा मुझे तो समझ में ही नहीं आत कि तुम लोग प्यार ही क्यों करते हूं, फिछले 20 साल से कुण्णली देख रही हूं मैं, प्रेमी अप्रे, प्रेमिका की कुण्णली क्यों देखते हैं, ये बात मुझे आज तक समझ में ही नहीं आती है, बताने से मालूम नहीं पड़ेगा, प्यार करे तो मालूम पता नहीं मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा आखे बंद करो देखे क्या तकलीफ है यह सब अंधुश्वास है इसमें दिल का दर्द आंसू बनके बाहर निकलता है दर्द महसूस होता है हमें दर्द नहों तो हम मुस्कुराते हैं अगर हमें किसी वज़र से दिल से खुशी नहीं मिलती तो हम दिल को मना के बैठ जाते हैं ठीक है तुम्हारी प्रेमिका का क्या नाम है उसका नाम प्रीती है प्रीती उसका पूरा नाम है यह अरे तरी तो पानी क्यों मारती है तुम्हारे पता भी है तुम्हारे पिता जी रात में शराब पी के आते हैं और ना जाने कौन-कौन सी कानिया हमें सुनाते हैं हमारी नीन भी पूरी नहीं हुए अब सोने तो दो मैं तो आरिया समझ रही थी अच्छा ये बता वो कहा आज तो संडे तो फूल जूम में रहेगा है जूम तर समें मुझे अ को को परूँके भawy जो सेरे हैं! अबाम पिसाइटन पहाला! डभार को अचरू! सार! मेरे जोगा! कि यह सब अपना-पना काम करके छुप रहे थे तुम हो कौन उस औरत ने चिलाया इसलिए तुम मेरे पीछे पड़ गए थे क्या अगर मेरे से बैक नेनी है तो तुझ में हिम्मत होनी चाहिए समझा क्या इस मिट्ती के काविरी नदी का पानी पीक है यही बड़ा हुआ हूं मैं समझा क्या जब कोई लड़की सड़क पर चलती है तो हम सीटी भी बजाते हैं और उसी लड़की को अगर कोई तकलीफ हो तो उसे बचाने के लिए हम तुरंट सैनिक भी बन जाते हैं सैनिक ख़र ख़र जाते हैं प्रothing हार्ट! प्रॉदकी प्रॉदकी थी ! ये लुई। प्रॉदकी जनने बाचे लंग मुईूकी लंग प्रॉड़की आप जरी लंग इंप प्रॉब प्रॉब यद लंग कादल क्लाइमेक शॉट सुनो मेरी प्यारी तुम्हारे बगर मैं जिन्दा नहीं रह सकता तुम्हारे बगर मैं सो भी नहीं पाता हमारी सच्चे प्यार को यह बड़े लोग समझ नहीं पा रहे हैं तुमसे दूर रहकर जीने से तो अच्छा है मैं मर जाओं मैं तुम्हारे बगर जीन नहीं पाऊंगा मेरी ये जिन्दगी बस तुम्हारे नाम पे है हम ऐसा करते हैं इस दुनिया को छोड़ के किसी दूसरी दुनिया में चले जाएंगे I love you, Kanak I love you, Genie I love you, Genie अजेट ये तो सपना देख रहा था मैं अब उठना, अब उठना, उठना, उठ जा अब ये तो टिंगू है, पूरे हाथ पर मेरे सर पर रक्कस होता है क्या हुआ बोलना हमारी कदल फिल्म का क्लामेक्स नहीं बन रहा था बताया था ना वो फिक्स हो गया है और मेरे सपने में शूर भी कर दिया आखिर में क्या हुआ, ये बता क्लामेक्स में हम दिखाते हैं, वो दोनों अपना प्यार हासिल नहीं कर पाते और दोनों मरने की कसम खा लेते हैं ये तुझे कैसा लग रहा है दोनों साथ में मरेंगे हाँ यार यही सोचा था सुनो दोनों प्यार करेंगे ये कानी सूपर है लेकिन वो दोनों क्लाइमेक्स में एक साथ ना मिले तो गलत है ये फिल्म हमारे जैसे लवर बॉइस बिल्कुल पसंद नहीं करेंगे दोनों को मिलाना ज़रूर ही है समझे प्रेमियों को दूर करना पाप होता है लेकिन शूटिंग में देर से गये तो डारेक्टर से डाट पड़ेगी ये तो महापाप है आर्या शूटिंग के लिए देर हो रही है जल्दी से तयार हो जाओ तुनो मुझे शूटिंग जाने के लिए देरी हो रही है रात को दारू पीते वक्त बाते करेंगे यह कह यार अर्या सब्सक्राइब लेडी है ओके डिरेक्टर को सब्सक्राइब ब्ला लेता हूं सर पॉस्स ताइम इंदिस्ट्री में आये हो यह सर आप कोई बात नहीं हिरोएं बंजाओंगी वेकि तुम्हें हिरोएं बनने के लिए थोड़ा एज्जस्मेंट और कमीटमेंट करना यहां पहले सबी ऐसी ही बोलते हैं यह सब वक्त की बात है हमारी फिल्म इंडिस्ट्री तो ऐसी है फिल्मों में काम करने से पहले तुम्हें सोचना चाहिए था तुम्हारे पास और कोई रास्ता नहीं है sir मैं वैसी लेड़की नहीं हूं sir कला की हम पूजा करते हैं sir आप तो बोल रहे हैं वैसा बिलकुल नहीं है सर अगर एक्टिंग करनी है तो यह सब तो करना पड़ेगा नहीं तो तुम्हारा हीरोईन बनने का कोई भी चांस नहीं है तो क्या सभी एक्ट्रेस एकसे ही करती है सर देखो तुम्हारे सवाल का मेरे पास कोई भी जवाब नहीं है यह सब अंडिस्टैनिंग में होता है जरा समझने के कोशिश करो तो क्या सभी प्रोडक्शन हाउस में ऐसा ही चलता है सर यहां पर पकड़े गए तो चोर है नहीं प फोटो भेजेंगे या मुझे बेजेंगे वाट नहीं सर मैं एक्ट्रस बनूंगे ऐसा कुछ से वादा किया है लेकिन इस तरह कभी नहीं सर यह मेरे सिद्धानतों के विरुद्ध है सर अगर मैंने गलत रास्ते पे चलकर काम किया तो यह मेरी कला का असम्मान होगा सर एक इस बात मैं आपसे कहना चाहिए इंसान कभी इंसान की पूजा नहीं करता शंकर भाई राजकुमार भाई विश्णु भाई इनकी फोटो रखकर पूजा करते हैं जानते हैं क्यों क्योंकि कला ही भगवान है और कला ही जीवन है आप जैसे ही लोग इस देश में पैदा होने के बावजूद इस देश की संस्कृति को अपनी गंदी नजरों का शिकार बना देते हैं थू शरम आनी जाहिए आपको अब यह जब बात करता हूं पीच में टांग नहीं आडाना कितनी बार समझाना पड़ेगा वो शॉट रेड़ी बोल रहे थे पॉमन सेंस नहीं है नॉंसेंस रेड़े रेड़े ना रेड़े अ अच्छन प्रेक आर्या कि क्या हुआ क्या बात है इस डिरेक्टर से बात करना ही बेकार है यार यह कला की कीमत ही नहीं जानते आर्या तो मुसके चिंता मत करो हमारा लक्ष फिल्म बनाना है तुम एक दिन जरूर फिल्म बनाओगे हाँ यार मैं अपनी फिल्म बना के रहूंगा कादल फिल्म जल्दी शुरू करूंगा हाँ वाँ कॉफी मेरे लिए जल्दी थे दो मुझे ठंडी हो जाने नहीं तो तुम्हारे लिए नहीं आर्या के लिए अर्या के लिए उसके लिए स्पेशल क्यों वो तो मेरी पसंद का टमाटर ही रो है ओ तो एसा में टमाटर नहीं हूं तुम तो सड़ेला चमाटर हो मैं के सड़ावा टमाटर हूं किया अर्या चाय पीलो सॉरी मैं चाय नहीं पीता तो होलेक्स लिके रहा हूं नो थैंक्स थोड़ा काम करना बाकी है प्लीज ओके सॉरी आरिया तुम्हारी कादल स्टोरी अच्छी है लेकित तुम नए डिरेक्टर हो तुम्हारे भरों से पैसा इन्वेस्ट करना मुश्किल है प्लीज तुम कोई और प्रोडिसर ट्राइ करो हलो सर आप प्रशान सर हो हाँ बोलो नमस्ते सर मैं आरिया अच्छा मैंने एक स्टोरी लिखी है कादल नाम की वो स्टोरी बहुत ही अच्छी है सर स्क्रिट्प सुनेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा सर प्लीज एक बार आप चांस दीजिए डिरेक्ट करता हूं नए हो हाँ सर नए डिरेक्टर के लिए हाँ कोई चांस नहीं है सर प्लीज सर सिफ एक बार स्टोरी सुन लिजिए अरे मेरे पास इतना टाइम यह सुनने का हालो हालो सर नमस्ते मैं आर्या बोल रहा और मैंने ख़ि co痛 कमाल की स्टोरी है सर सिर्फ एक बार आपको कहानी सुनाने का मौका दिजिए स्टोरी तुमने लिखिए हां सर सर प्लीज सर सर एक बार मौका दीजिए सर प्लीज तुम उसे देख रही हो यह उसे मालूम नहीं होना चाहिए तुम आखों से एक्सपरेशन दिना समझी ऐसे ही यह कैरेक्टर यह अलो अर्या सर्सक्रिप्ट लेकर आओ मैडम को डालोग दो इस क्रिप्ट में ना डायलोग ठीक नहीं था तो मैंने चेंज कर दिया डिरेक्टर मैं हूँ या तुम हो तुम मुझे सिखाएगा जैसे बोलता हूं वैसे कर समझाना तुने तो बाहर बहुत कोशिश की कोई प्रोडियूसर मिला तुझे कुछ नहीं होता दिमाग दिमाग चाहिए सम्झा अलो सर प्रोडियूसर को मेरी स्टोरी चाहिए दिमाग नहीं चीए प्लिए बहुत ज्यादा बोल रहा है तुमने ऐसे क्यों बोला अरे मैंने क्या गलत बोला डायलोग सही नहीं था मैंने ठीक कर दिया इससे क्या हो गया जाने दो या टेंशन मतलो मैं तुम्हें बहुत देख रही हूं आर्या तुम्हारे जैसे अच्छे डायरेक्टर आय तो हमारी कला की कीमत होगी तुम अपनी स्टोरी तयार अखो मैं अपने प्रोडूसर से बात करती हूं और यहां तो कोई भी प्रोडूसर कहानी सुनने के लिए तैयारी नहीं है पुराने प्रोडूसर को दूणने से अच्या है कि तुम नयरे प्रोडूसर को दूणो काम बन जाएगा मेरे पस एक अच्छा यडिया है स्वेल में एक आदमी को मैं अच्छी तरह से 105 बार बात करता हूं हमारा जो प्लान है ना वह उस मैक्जिन में अच्छी से पब्लिश कर देगा उसे देखकर कोई नो कोई हमें जरूर सपोर्ट करेगा मेरी बात मान तुम लोग क्या कहते हो अरे जक्कास तुपर आइडे दिया है बहुत अच्छा है यार लेकिन यह सब होगा कैसे मेरी बात सुनो यार हम पूरे शहर में पबलिशिटी करेंगे फि करना जरूरी है हम मिलटरी वाले है रूस तो रूस है आपने रूस तोड़े हैं इसका फाइन भरना होगा मैं नहीं कियो नहीं पहनोगे इसे पहनूंगा तो मेरी बीबी लड़ेगी मुझसे लेकिन क्यों क्या है कि मेरी खुबसूरती खराब हो जाएगी इसलिए लड़ेगी मुझसे तो फिर ठीक है फाइन भर दो कितना देना है पान सो रुपए बस इतना ही है यह लो पान सो रुपया सरगार के लिए सो और तुमारे लिए चार सो जाओ मज़े करो चार से रुपए यह मिलेटरी क्यों चार सो रुपए दे रहा है यह तो खुब शूरत है तुम दर क्या होगे तेंगो तुम दूबारा मेरे से मिल क्या रहे मिलेटरी तुमने उस्से पाथ सो रुपए क्यों दिये आप उसे पता चलेगा यह तो नकली नूट है सुनो रवी मामा मुझसे प्यार के बारे में कुछ सवाल पूच रहे थे प्यार के बारे में मुझे क्या मालूम पहले तुम पिलो अरे सर्व रोगों के लिए शराब ही दवा हो दिए लाफ वेलियर के लिए लाइफ वेलियर के लिए सब लोगों के लिए सिर्फ एकी दव क्या वाद है किस खुशी में पार्टी शुरू कर दी तुमारे बेटी से में प्यार करता हूं इसलिए नहीं मामा अपना आर्या को डारेक्टर के लिए चांस मिला है इसलिए वो पार्टी मना रहा है आप चिंता मत करिए आप भी पीजिए तो मेरे लिए बॉटल कहां पर बाचर करा कि जिनल से पार्टी में है फिल्म में भी रहूं का है किया मैं अमेरे अंदर जायेगी कोई भी एरो मेरे सामदें खड़ा नहीं हो सकता एक चुटकी बजाई तो हाँ थी दूसरी चुटकी बजाई तो शेर तीसरी चुटकी बजाई तो मिल्टरी वाला रहूंगा आज ज्यादा गुस्सा मत दिलावरना तुम लोग की यह सारी पियर की बोटल में एक जटके में पी जाओंगा यहां के डिरेक्टर का कोई भी टेस्ट नहीं है इसलिए मैं हीरो नहीं बन पाया मैंने मिल्टरी जॉइंग कर ली और गन उठाके धधधधधध़ वोली चलाई और दुश्मनों को खात्म कर दिया मिल्टरी मुझे एक बात पूछनी है अगर तुम एक अच्छी आर्टिस्ट हो तो पुझे शकीला जैसे एक्टिंग करके दिखाओ ए चोटू तुम लोगों से दोस्ति करके घलक किया मामा ये मामा ये मामा फर्शा आप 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 को आप याया यार इतना टाइब हो गया अभी तक किसी का कॉल ने जीत छुआख़़ सबर करो यार हमारी मेहनत का फ़ल हमें जरूर मिलेगा तुम देखना हम सुनो अगर तुम लड़के हो तो लड़की के इंतिजार तो करना पड़ेगा ना ठीक बोला ना मैं तेरी तो फोन की विंग बज रही है अरे फोन बंद हो जाएगा देदे रिसीब करो रिसीब कर यार हलो सर डिरेक्टर आर्या बोल रहे है हां बोल रहा हूं मेरा नाम प्रशान्त है मुझे मुझे मुवी में एक्टिंग करनी है सर ओके बताता हूं अर्या अब बता यह किसका फोन था अरे किसी स्ट्रगलर का फोन था यार हुआ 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 है हलो सर नमस्ति मैं रम्या बोल रही हूं सर मैंने आपकी वहां एक एड देखी थी मैं भी एक्टिंग करना चाहती हूं सर आपकी मुवी में मुझे भी कुछ चांस दीजिए ना ठीक है बताता हूं कौन था आर्या और कोई चांस मांग रहा है या अच्छे हलो पकडो है अलो है अअले अला अर्या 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 अच्रवक्त कैट जया हूं हमान साथ हड़ी करले यह करल या Kia है त्टिन संग मोर्लॉज दाईasan है धो मेरे पाथ उसका बाहुत एक्सपीरियेंस और आपकी मोगी में यसा भी कारेक्टर हो मुझे चांस अधे लिए उसके लिए बहुत एक्सीरीन्स ए Hero experience मेरे पास full experience है sir मैं दो-दो hero को maintain कर सकती हूं sir क्या तुम दोनों को अकेले maintain कर सकती हो तुम सूपर हो यार क्या है ना इसके लिए ना तुम्हें बहुत की जरुरत पड़ सकती है समझें ताकत मुझ में बहुत थाकत है sir केला खाका के मैं पूरी एपल की तरह फूल गई हूं sir क्या एपल की तरह फूल गई हो क्या यह मेरे असिस्टेंट का नंबर है ले लो मेरा नंबर है एट 23470009 बाई तुमने अपना नंबर क्यों दिया क्योंकि इसके लिए एक्सपीरियंस चाहिए जो कि मेरे पास है है समझे क्या हुआ आरिया कुछ नहीं यार बचपन से ही फिल्मों का शौकिन हूँ छोटी उमर में पिता जी चल बसे कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था ना कुछ करन लग रही थी लेकिन फिल्मी दुनिया में आके सब ठीक हो गया लेकिन अब बहुत टेंशन हो रही है यार और समझ में नहीं आ रहा कि मेरे फ्यूचर का होगा गया सुनो आरिया तुम बिल्कुल चिंदा मत करो हमारी इस मेहनत को एक न एक दिन रास्ता जरूर मिलेगी हाँ आरिया वे आरिया आर हो घगी पत्धुंद लोँन आरिया रही तुम अख्वाँ आर घया आरै एकिन हो आरिया तुम करोगता रही आर लेकिन आर जोरूचर को एकिन हो दोगै अरिया ऑरर ईूफ्या ऑज in कि कहां है पेशंट मैडम यहीं पर थी मेडम वह नहीं पीपाएगी मेरे से सो रुपए की शर्ट लगा अच्छा चल्टीक है मैं सो रुपए की शर्ट लगाना हूं मेरी दीदी पक्का फी लेगी देख लेना मुझे तो यकिन नहीं है तुझे लग रहे शर्त लगाऊ आ लगा डाल देखलेते हैं अगर ऐसी बात तो फिक्स है 200 रुपे शर्त लगी दीदी कि क्या हुआ कि लड़की को साड़ी पहन कर माथे पर बिंदी लगाकर हाथों में हाथ डालकर सर ऐसा बोलने वाली समझाए क्या कब बाली हुआ यार चल लिकाल पासे मेरी दीदी पीने में माहिर है क्या है बेटी तुम अस्पिताल से बीना बताय चली आई तुम्हें थोड़ा सीरियसनस नहीं है क्या हम अपनी जान को हदली पर रखे बिना खाय पिए चैन भी नहीं लिया और हम तुम्हारा इंतजार कर जानती है इसका करण भी वह छोटू है उसे आने दो नहीं होगा तुछ सुनिये हमें इसकी चिंता हो रही है इसे तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता आगर इसे कुछ हो जाता तब इसे पता चलता मां तूम चिंता करती हो इतना बीफाल तू नहीं बेटी तुम मुझे यह ब मैं कि खुशी के साथ कि अपनी जिन्दगी को जीऊंगी और आप लोगों को भी हजाऊंगी मैं प्लीज पापा कि मैं मरना नहीं चाहती हूं कि मुझे हर हाल में कि अपने जिन्दगी को खुशी से जीना है मैं जीना जाते हूं बापा बरना नहीं चाहते हूं दीदी घशी लगी मैं बाप बापिते हूं दो आ जाते हूं लुश बाप जीना लगका हूं अ अ माँ़दी तो ए्लां पाला यासниवी कि छिम्स बाव मैं 重डल दू बाणा और नहीं मैं लुश जया व्लापका हूं आव दिदी, तुम रोक क्या है? वो तुम्हारी भलाई के लिए ही कह रहे थे आहा, बहुत अच्छा, एकदम कमाल का है दिदी, इस कैसेट के साथ मेरी एक फोटो तो खीचो क्यू? वो क्या है ना, बहुत दिन से मैं एक्टिंग करने का सपना देख रहा हूँ मुझे एक चांस मिला ना, तो मैं सूपर स्टार बन जाओंगा मुझे तो सिर्फ एक चांस की ज़रूरत है फिर तुमें भी मुझसे और प्राप लेना होगा तुम, जाके अपनी आइने में शकल देखो एक्टिंग करेगा, एक्टिंग दीदी, वो कौन है, तुम जानती हो क्या मैगजिन में जो एड देते हैं, वो लोग फ्रॉड भी तो होते हैं ना, दीदी तुमें समझ में आ रहा है ना मुझे कुछ भी समझ में नहीं आता लेकिन अजीब सी, खुशी मिल रही है मुझे अपनी जिंदिगी में मैं कुछ भी हासिल नहीं कर पाई एट लीस्ट हासिल करने वालों के लिए मेरी तरफ से स्मॉल विशिज हैं ये जो आगे बढ़ना चाहता है, उससे आगे बढ़ना चाहिए, बस यही चाहती हूँ इदी यह कैसेट में अभी कुरियर करके आता हूं, हां ठीक है जल्दी आना बाई हम चिथी आई है चिथी आई है इस फिर फ्रॉम एड्रेस है नहीं इस में खोल के तो देख एक वाद करना फोन पर अब देखो बात ऐसी है कि हम मिलेंगे हम शान पर मिलेंगे अभी में शूट पर हूँ ना यह तो कैसेट है अच्छा किसी ने प्यार से बेज दिया होगा ए जल्दी टेप रेकॉड़र लाना तरीक है लाता हूँ हाई आर्या तुम कौन हो मैं कौन हूँ कहीं पैदा होकर कहीं बड़े होते हैं हम रिष्टे बनते भी हैं और रिष्टे तूट भी जाते हैं तुम्हारी इस कोशिश के लिए मेरी तरफ से अल दे बेस्ट तुम्हारी सिर्फ तुम्हारी अनामिका मेरी वफा पहचान है मेरी, तु है मेरा मैं हो गई तेरी मेरी वफा पहचान है मेरी, तु है मेरा मैं हो गई तेरी तु ही वजा मेरी खुशी की, तु ही दुआ जिन्दगी की मेरी वफा पहचान है मेरी भाई, शूपव है शूपव है यार ये सौग सूपव है, सुनने में लग रहा है ये सौग धमाल कर देगा यार ये गाना सुनने से तो मान एकदम धमाल मचा रहा है यार सुनो, ये सब उस मैगजिन में एड का कमाल है सच बोल रहा है यार मैंने कहा था न, इससे हमें कोई न कोई रास्ता जरूर मिल जाएगा इससे हमें क्या रास्ता मिलेगा भाई इस सौंग को हम किसी प्रोडूसर को सुनाएंगे तो इस सौंग को सुनकर वो ज़रूर हमें फिल्म बनाने का मौका देगा प्यार किया नहीं जाता हो जाता है आने दो बताती हो बेबी कुछ ज्यादा ही सोच में डूबी है पेचारी बहुत डरी होई लग रही है ना एलो तुम कहा हो जल्दी आओ मैं कबसे तुम्हारा अंतिजार कर रही हूं मुझे बहुत डर लग रहा है बेबी का बाबा नहीं आए ना तो इसकी जान ही निकल जाएगी कहा हो तुम्हारे लड़की इंतजार कर रही है यह देखो आ गया हीरो चलो जल्दी बैठो आने में इतनी देर क्या कर रही है तुम इतने छोट रहे हो यह सब नहीं देखना चाहिए तुम्हें ऐसा सीन देखने में मुझे तुम बहुत मजाता है अरे लड़की ने तो किस क्या और लड़के ने तो किस क्या ही नहीं वह बाद में करेगा डाड़ी फोन कर रहे है डाड़ का फोन है इधर दो अरे यह फोन किसी काम का नहीं है मेरा फोन मैंने आज ही फोन का पूरा पैसा भारा था तुम टेंशन मतलो मैं तुम्हें जीयो का फोन दिलाता हूं इस फोन को भोल जाओ सिर्दर रहे कि प्रूंका चल ठाते हैं कम कॉ मां को ऐधि और आधिर यह मोबाइल दीदी को देते हैं से क्या अधि मोबाइल हमां मिला है एक कपल आरा था यह मोबाइल फेक कर चला गया पेग के चले गए दीदी कसे का फोन आ रहा है पापा लिखा है बुको में उठाता हूं हेलो है कौन अ तुम और मेरी बेटी कहां है अगर मेरी बेटी को कहीं ले जा रहे हो तो मैं तुमाँ छोड़ें आ मैंने क्या किया मामा मैं तो छोटा बच्चा हूँ मैं तो कुछ भी नहीं जानता मामा मैं तुरह मामा कब हुआ जाकर अपनी बेटी को बोलो ना उसे तो संभाल नहीं पाए यह फोन मुझे रस्ते में मिला है यह फोन फेक कर तुमारी बेटी किसी के साथ भाग गई है शुक्र मनाओ मैं मोबाईल उठाकर बात कर रहा हूं फोन की बैटरी खतम होने के पहले फोन लेकर जाओ समझे में आय क्या रख क्या करेंगे मुझे किसे फोन करना है कॉल करने के लिए मेरे पास कोई बॉइफ्रिंड भी नहीं है तो क्या बना लो दीदी बना देंगे अच्छा आइडिया है लेकिन किसे अप फोन है तो कोई ने कोई बात करने वाला मिली जाएगा दीदी वह उस मैग्जिन का नमबर है ना उसे फोन करो उसे यहाने ने का कई चांसे नहीं है उससे हाँ औरे ना भॉझ नहीं होगा घ्री हम तुम्हारे साथ हैं तुम पहले बात करो करूं वह बात करूंगी लेकिन उसका नमबर मेरे पास नहीं है रहा ही जांत है इप leisurely को फोन बज रहा है लो दिदी आरे तुम जल्दी से बात करो ना दिदी अभी रिंच आ रही है फोन ही नहीं रिसीब कर रहा है दुवारा ट्राइब करो ना यह तो फोन ही नहीं उठा रहा है यार शायद अभी बिजी होगा तुम्हारा मिस कॉल देखके वो जरूर तुम्हें कॉल बैक करेगा ठीक है बिजी होगा दीदी चलो ना आइसक्रीम खाकर आते हैं इत्ती ठंड में मैं तो नहीं खाऊंगी तुम लग खालो ठीक है चलो हम अरे सुन दो यह फोन तो लेता जाँ वन सेकेंड मैम अरे राम यह फोन क्यों कर रहा है मुझे इन लोगों ने जबर्दस्ते फोन कराके मुझे फशा दिया अब मैं क्या करूं मुझे समझ मैं नहीं आ रहा है कुछ दादी मुझे फोन कर रहा है पदा नि कौन है आप बाद कर लो न प्लीज अच्छा फोन पर कौन है देखू मैं हेलो कौन है कौन हो तुम जो मेरी लड़की को फोन करकर पर रिशान कर रहे हो तुम्हारी ना पुलिस में मैं कम्प्लेंड कर दूंगी इतनी चर्वी है सब कम हो जाएगी सब्जे अलो दादी आप फोन करके मुझे अंदर ढालेंगी क्या मैं तुम्हारी आरती उतारू हां मुझे मिस्कॉल आया था मैं काम में बिजी था अब फ्री हो गया हूं तो इसल प्री बेटा मैंने तुम्हें बहुत कुछ सुना दिया हमारी लड़की कौन सारी बेटा तो यह क्या दादी उसे डाटने के बजाए आप उसे डाट रही हो ए अरे बेटा प्यार में तो यह सब होता रहता है अरे दादी आप ही क्या लड़की है अरे पापे आप क्यों फोन कर रही है हलो कौन हो आप वो मैं मैं हूँ मैं कौन मैं हूँ इस दिस अनामिका अनामिका कौन वो जो वेल विश करने वाली हाँ जी मैं तुम्हारे फोन का बहुत इंतजार कर रहा था मेरे फोन का हाँ जी अब तो आपका नाम बताईए मोना लिजा मोना लिजा वाव नाइस नेम ओकी थैंक यू मैं बाद में कॉल करती हूँ आपको बाई चोटू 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 लिदी क्या हूँ आपको पता है उसने मुझे कॉल किया था किसने अरे वो वो फिल्म वाला फिल्म वाला क्या वो ला उसने आपको वो तो मेरी अवाल सुनते बोला तुम ही वैल विश करने वाल यह नामी का हो क्या वार बार यह पूछ रहा था अच्छा और क्या पूछ पूछा था मेरा नाम मोना-दा नहीं जड़ा है चैन्मि पर शेसे फोन कर रहा है अब तूं शेखोन करो प्रेमी के साथ भागने के चकन में उसने फोल रिचार्च कर वाया है उसका बापरि अगर भाप टो तुम्हें दढ़ने लगता और अब धार रही हो कौन करो उसे ठीक है फोन करना जरूरि है मेरी मां फोन तो लगाओ उसे करो प्रों करो न दी दी हुआ हाई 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 हाऊ हाँ पहले जब रोन करने के लिए बोला तो कह रही थी मुझे तो डर्ड़ लग रहा है लड़किया एक नंबर के ड्रामेबास होती है तुम भी लड़की यो तुमसे होशिया रहना पड़ेगा मुझे तुम अपना मुझ बंद करके रखो थैंक्स थैंक्स वो किसलिए जैसे आकाश है धरती को पानी देने के लिए उसी तरह हर आदमी को आगे बढ़ाने के लिए एक औरत है मुझे ऐसा लगता है वैसे ही तुम ही मेरी प्रेड़ा है आपका नाम आर्या है क्या हाँ जी बहुत अच्छा है मेरी मा नहीं प्यार से ये नाम रखा है आपकी मा कहा है वो तो अपने गाहों में रहती है दर असल मेरे पिता जी बच्पन में चल बसे थे कि अरे क्या हो गया तुम्हें आम सॉरी कोई बात नहीं बच्पन से मेरी मम्मा फ्रेंड्स फिल्म और अब तुम ही मेरा सब कुछ हो मैं हां ओके मैं बाद में कॉल करती हूं आपको दीगे मोना बाइ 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 अरे यार पदा है मुझे अनामिका का फोन आया था अनामिका अरे जिसने कुरियर से काशेट में सॉंग भेचा था अच्छा वो उसका नाम मोना लीजा है ओहो क्या बात है मैं तो बहुत खुश हूँ यार यार मुझे एक बार ना मोना से मिलना है क्या तुम मिलना चाहते हो हाँ यार उससे एक बार बात करूँ न तो उसी से बात करने का मन करता है ताहीम कैसे निकलता है समझ में नहीं आता मैं क्या बोल रहा हूँ ये मुझे ही समझ में नहीं आ रहा पैयार हो गया है क्या मुटा नहीं यार वो कौन है क्या करती है कुछ भी तुम आलूम नहीं है तुझे पैयार वायर के चक्कर में मत पढ़ इससे कुछ भी नहीं होने वाला है नो नो अब जो भी होगा ना वो सब आगे देख लेंगे हाई मोना हाई मैंने रात को डिस्टॉब तो नहीं किया था ना नहीं मैं सो रही थी I'm sorry क्यों पार्टी का मज़ा ले रहे थे वो नीन नहीं आ रहे थी ना इसलिए नहीं नहीं आती है तो क्या शराब और पार्टी में रात बिताते हैं क्या हाँ वो थोड़ी सी खुशी में किस बात की वो तुमें मिलने की कुशी में मैं समझी नहीं हाँ मोना मेरी जिंदगी भटक गई थी रास्ता नहीं मिल रहा था मुझे रास्ता दिखाने वाली परी तुम ही हो तुम कौन हो कहां रहती हो ये सब पूछने के लिए डर रहा था मैं लेकिन उपर वाले ने मेरा साथ दिया तो मेरी मम्मा भी तुमसे बात करेगी मोना क्या मैं तुमसे एक सवाल पूछ सकता हूं क्या हम दोनों मिल सकता है क्या मुझे क्यों मिलना चाहते हूं मैं तुमसे कुछ मैं तुम्हारे फोन का इंतजार करूँगा ओकी बाइए मैं तुम्हारे फोन का इंतजार करूँगा हुघ हुघ करूँछा एफ कि गला, क्यूबा हुघ अुम्हारे फोन दीदी क्या हुआ दीदी मा चल्दी आओ दीदी क्या हुआ क्या हुआ कि व्लड की जरूरत है पेशेंट की हालत भहुत खराब है हम पूरी कोशिस कर रहे हैं मैंडम येस अर्जेंट ओ पॉसिटिव ब्लड की जरूरत है मैं पॉसिटिव ब्लड हमारे पास य़ोक में नहीं है मैंम मैं बेंकलोर से आया हुँ मैं यहां किसी को अंद्रिया का व्लड की थे जरूरत मैं काम में बीज़ी कौंध को फोन की invent हलो, सर आप कुमार हो, सर ओ पॉस्टिटिव ब्लेट की जरूरत है, सोरी सर, मैं लास्ट वी ब्लेट डूनेट किया था हलो, हलो, मैं हॉस्पिटल से बोल रहा हूं सर, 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 ओ पॉस्टिव ब्लेट की जरूरत है, सर, सोरी सर, मेरा मूड ठीक नहीं है, आप किसी और से बात कीजिए न, प्लीज सर, मैं बैंगलोर से आया और मैं किसी को नहीं जानता, प्लीज, मेरी मदद करिए, सर, मैं थोड़ा टेंशन में हूँ, प्लीज, समझने की मना मत करिए, मना मत करिए, सर, खीक है, सर, किस हॉस्पिटल में है, आदर्श हॉस्पिटल, सर, आता हूँ, मैं अभी, थैंक यू, सर, मैं आपका इहसान जिंदीकी भर नहीं भूनूगा, कोई बात नहीं भाई साब, इसमें इहसान की क्या बात है, अक्चिल्य, क्या परॉब्लम है? सर, वो परॉब्लम यह सर की, मैंने अप्ने बेटी को बड़े प्यार से पाला है, लेकिन उससे कैंसर है, कैंसर? सारे पिता अपनी बेटी की शादी करने के लिए, लड़के ढूनेगे, लेकिन मैं अपने बेटी की जान भचाने के लिए अस्पतार के चक्कर लगाता हूँ सर आप बिल्कुल मत रोईए उपर वाला सब देख लेगा सर क्या मैं एक बार पेशन से मिल सकता हूँ जरूर सर लास्ट रोम में है जा के देखिए तैंक यू सर बाई आप रेस्ट करिए ठीक है सुनो इन्होंने तुम्हें सही समय पे अपना खून देकर तुम्हारी जान बचाए कि क्या और जो है कि क्या जुआ में ही कि कि आप देकर से देखिक है कि युए कि और रचेन की। है युए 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 प्रेंसों प्रेंस। कि युए कि तुम मुझसे कुछ बात करना चाह रही थी अब चुब बैठी हो आरिया वह एक्षली बहुत दिन से मुझे तुम्हें कुछ बोलना था मैं अपने दिलो जान से उस लड़की से प्यार करता हूँ और उसका नाम मोना लिजा है वो कौन है कहां रहती है मुझे नहीं पता लेकिन उसके बिना में एक पल भी जिन्दा नहीं रह सकता मेरी वीरान सी जिन्दगी में वो एक परी बन के राई है अगर वो मुझे ना मिल पाई तो मेरी जिन्दगी हमेशा के लिए वीरान ही रहेगी I'm sorry it's okay सबको तुसका प्यान नहीं मिल सकता सिर्फ तुम्हारे लिए मैं हॉस्टल से स्पेशली यहां आई थी अगर तुम मुझे नहीं मिले तो मैं वापस चली जाओंगी all the best तुम्हें तुम्हारी प्रेमी का जल्दी मिले बाई तुम्हें ही प्रेमी का जली मिले तुम्हें रहें तुम्हें रहें तु問 है था उपर तुम्हें वહंगी करते हैं हाई मोना हाई आरिया आम सॉरी सुबा थाओडा प्रोब्लम थी इसलिए फोन ने उठा पाई तुम्हारा कोई बात नहीं मैं तुम्हें मिलने के लिए कभी जबरदस्ती नहीं करूंगा प्लीज मेरा कॉल अवाइड मत करना है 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 अगले सुमवार को अगले सुमवार को लेकिन मैं तुम्हें कैसे पैचानूंगा हां मैं वाइड ड्रेस पहन के आउंगी अर तुम ब्लैक ड्रस पहन के दाना वो के मोना मैं तुम्हारा इंतजार करूंगा बाई कि अधान के अधरवी अधर दन्हें तो मुझसे मिलना चाहती हो हमारी जिन्दगी में ना जाने किटने लोग मिलते है वो कौन है कहां रहते हैं हम उनके बारे में सब कुछ नहीं जानते हैं ठीक उसी तरह सिर्फ एक बार मिलना चाहती हूं मैं उस लड़के से उससे तुम्हारी बीमारी के बारे में पता चल गया तो कि मैं उससे मिली हूं कि लेकिन वो मुझे नहीं मिला अच्छा तो तो तुम जिस लड़की से प्यार करते हो उससे मिलने के लिए जा रहे हो है उपर वाला तुमारी मदद करें लेकिन एक और बात तुम्हारा प्यार अगर सक्सेज नहीं हुआ तो तोम जाकर दारू की दुक सब्सक्राइब हो जाएगी तुम सीधे घर चले जाना कल से मैं इस घर में नहीं रहूंगा थोड़े दिन के लिए बाहर जा रहा हूं घर का ख्याल लखना ओल्डा बैस्क्राइब क्यों मिलेट्री मामा कि अ कि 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 झाल झाल मोना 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 मैं लव यू मोना वाट तुमसे मिलकर फ्रेंड्स बनाके घूमने के बाद यह नाटाकर के मुझे लगता फायदा होगा और ये सब मुझे पसंद भी नहीं है, पता नहीं ये सब मैं तुमसे कैसे कहूँ, because I am already in love with you, I love you Mona. Hello, excuse me, who are you? Mona, मैं हूँ Mona, Arya. Hello, मेरा नाम Mona नहीं है, समझ में नहीं हा रहा तुम्हें, मेरा नाम श्रेया है. Mona, तुम मजा कर रही हो, मैं जानता हूँ, तुम हैंडीकैप हो, इसलिए ऐसी बात कर रही हो ना, मैं समझ गया. Hello, mister, एक ही बात कितनी बार समझानी होगी, मेरा नाम Mona नहीं, श्रेया है. तो फिर ये वाइट ड्रेस? क्यों मैं वाइट ड्रेस नहीं पहन सकती? वाइट ड्रेस पहनने वाली सारी लड़िया मोना होती है. I'm sorry, जिससे मैं प्यार करता हूँ, उससे मैं मिला नहीं. और आज उसने मिलने की प्रॉमिस की थी. और वो वाइट ड्रेस पहन के आएगी ऐसा कहा था. इसलिए मैं थोड़ा सा कन्फ्यूज हो गया. It's okay. भाई, असल में क्या है प्यार करने वाले लोग दिमाग से एकदम पागल होते हैं. लेकिन आप से मिलने के बाद ऐसा लगा सभी प्यार करने वाले एक जैसे नहीं होते हैं. मैं भी किसी लड़के से बहुत प्यार करती थी. कुछ दिन पहले ही मेरा बर्थरे था और बर्थरे के दिन स्पेशल गिफ देने के नाम पर मुझे बाइक पर बहुत दूर लेकर गया. लेकिन रास्ते में ही बाइक का अक्सिडेंट हो गया. और तब से मैं अपाहिज हो ग मुझे अपाहिज देखकर भी आपने मुझसे प्यार का हिजहार किया और मुझे आई लव यू भी कहा. सच में, हैट्स आप टू यू. वो आपको ज़रूर मिलेगी. ओल दवेस्ट. थैंक्स. मोना? हेलो? कहा हो मोना? सुबह से मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रहा हूँ. हेलो आरिया. मैं नहीं आपाही तुमसे मिले. मुझे माहफ कर दो तुम. क्या हुआ मोना? मुझे कर दो एक हुआ है, इंच गुदू. हैशालननी धेली. यह उडिया कर एको. नहीं मिलेगी काया हुआ. सावह मुद्रानों कुल्स, ख्रेंज considering भी यह रहता हुआ हास्या. ओचे गलेए? जूड़ माँ को यहात्या, गłyाइए? झाल! क्या हुआ देदी मुझे बहुत दुख हो रहा है प्रिया जिंदीगी मौत से लड़ रही है मेरी लेकिन मैं अभी मनना नहीं चाहती हूँ जीना चाहती हूँ जो मुझे अपनी जिंदगी में ये सब परेशानिया जहली पड़ रही है मैं तो अपनी जिंदगी खुशी-खुशी जी रहीं दी लेकिन वह क्यों मेरे जिंदगी में आ गया और अब मैं जीना चाहते हूं प्रिया अब नहीं चाहते हूं सुरी दीदी ये सब कुछ मेरी वज़से हुआ ये सब यहीं खत्म कर दो दीदी प्लीज इसे आगे लेकर बच जाओ मैं खत्म नहीं कर सकती मेरी आख्ये मना करें फिर भी मेरा दिल उसे जी जान सचाहता है अब वो मेरी जिंदगी है मेरी जिंदगी में पहली पार प्यार आया है और मैं उसे हासल नहीं कर पा रही हूं मुझे कुछ समझने नहीं आ रहा हूं मैं क्या करूं प्रिया पता है तुम्हें जिंदगी में बहुत से ज्यादा बीमारे दुख देती है अब क्या करोगी तुम उपर वाले ने मेरी जिंदगी से सब को चीन लिया अब यह भी चीनना चाहता है क्या अब यह उससे चाहा के भी हासल नहीं कर सकती तुम्हें उसे खोला नहीं चाहती तुम्हें उसके बिना मैं पलपल मर रही हूं आरिया ओ आरिया तु उसके लिए इतना क्यों दुखी हो रहा है यार मैंने तुससे पहले ही कहा था कि तु प्यार व्यार के चक्कर में मत पड़ लेकिन तुमने मेरी बात नहीं मानी यह लड़कियों का सब ऐसा ही है यार प्यार में धोका देना इनकी फित्रत ही होती है और उससे इनको कोई फरक नहीं पड़ता जाने दे इन लड़कियों को, ये सब ऐसी ही होती हैं, देखने पर हस्ती रहेंगी, फिर हस के रोला देती हैं, सब लड़कियां एक जैसी होती हैं, तुम इन लड़कियों के बारे में सोचना बंद करो, चला सुनिए, मैं इसे अकेले बैंगलॉर भिजने के लिए तयान नहीं हूँ, प्लीज पापा, मैं वहां रहकर हॉस्पिटल चली जाओंगी, तुम वहां अकेले कैसे रहोगी, प्लीज पापा, मान जाहिए न, वहां पर हमारा फ्लैट भी है न, मैं वही पर रहलूंगी मा, लेकिन साउधान रहना, थैंक्स पापा, थैंक्यू वेरी माच, सुनो, आप उसका हाल जानकर भी उसे अकेले जाने क्यों दे रहे हैं, तुम्हें पता है, डॉक्टर ने क्या कहा था, उसे अपनी जिंदगी जीने दो, भगवानी जानते हैं, किस्वत ने क्या लिखा है, मैं भी साथ चलूँगी आपके, जाने दो प्रिया, दो ही दिन की तो बात है, मैं जल्दी से वापस आजाऊँगी, तुमसे दूर रहकर, मैं अपने सच्चे प्यार को, दूर से देखूँगी, और अपने मन में, उसकी मूरत बसाकर, वहाँ से वापस आजाऊँगी, प्रिया, क्योंकि मेरा प्यार पवित्र है, देदी, प्रिया, अरे जल्दी आना यार, एक केक काटने में कितनी दिर करेगा, जल्दी आ यार, हम इंतजार कर रहे हैं, आरिया, हैपी बड़े आरिया, सौरी, मैंने कहा था कि मैं तुमसे मिलूँगी, लेकिन मैं नहीं आ पाई, अपने प्यार को अपनी आखों से देख रही थी मैं, उस वक्त मर के जिन्दा हुई थी, मैं आकर, तुम्हें अपने गले से लगा कर, तुम्हें किस करना चाहती थी, लेकिन तुम्हारे सामने आने के लिए, मुझे वक्त चाहिए, और सही वक्त आने पर, मैं खुद तुमसे मिलने आ जाओंगी, और वो समय कब आएगा, ये मैं खुद नहीं जानती, Once again, Happy Birthday आरिया, तुम्हारी अनामिका, मूना लिसा. किसकी चिट्री है भाई? ये मोना लिसा ने लिखा है भाई, और उसने मुझे बर्डे विश किया है, क्या कह रहे हो तुम्हारी अने तुम्हारी उसके बारे में बताया था ना, वो सबकी तरह नहीं है, वो मेरे लिए सम्टिंग स्पेशल है भाई. हाई. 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 आर्या. थैंक्स. आप. याद नहीं तुम्हें? उस दिन मौत से लड़ रही थी, और तुमने अपना खून देकर मेरी जान बचाई थी. हाई, कैसी हैं आप? बैठीक हूँ, तुम कैसे हो? मैं भी अच्छा हूँ. अरे हाँ, आज मेरा बर्डे आपको कैसे पता चला? उस दिन तुमने ब्लड डोनेट किया था ना, वहां से मैंने तुम्हारी डेटाव भर जान ली. ओ, ओके, मीट माइ फ्रेंड करन. हाई. ओके, तो केक काट जाए? हाँ. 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 पाँ. झाल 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 क्या बात है आर्या आज तुम बहुत खुश हो कुछ नहीं भूमी मेरी मोना बहुत जल्दी मेरी जिन्दगी में आएगी मोना तुम उससे प्यार करते हो वाव बहुत खुश नसीब होगी वो देखने में कैसी है वो उसकी सुन्दर्ता क्या बया करूँ सूरज की तरह ब्राइट होकर चाहन की तरह रोश्नी देती है वो क् बाताओ ना अर्या में उससे मिलसकती हूं तुम मिलाओगे क्या सिर्फ ये दिल ही उससे मिला है कि तुम उसे बीना देखे प्यार करते हों कि अगर उसने धोका दे दिया तो शायद मैं गलत हो सकता हूं भूमी लेकिन मुझे उसके प्यार पे पूरा यकीन है अगर उसका प्यार धोका है ना तो इस धर्ती पे कहीं प्यार ही नहीं है जिस तरह मेरी माने मुझे पैदा किया ही हकीकत है उस तरह उसका प्यार भी उतना ही हकीकत है और वो मुझे कभी धोका नहीं दे सकती प्लीज, बेंगलॉर आओगी क्या तुम? हाँ क्यों नहीं मैं तुम्हारे आने के लिए इंतिजार कर रही हूँ बहुत बहुत शुक्रिया कि अजय के लिए इंतिजार के लिए रहा है हाई अन्जू हाई बहुत दिनों के बाद हम मिल रहें आउना अंदर बैठो थैंक यू ये गर बहुत सुन्दर है थैंक यू आखिर बाद क्या है तुमने मुझे आर्जंड बुलाया वो प्या लव का मेचर है हाँ यार मैं एक लड़के से प्यार करने लगी हूं तुम प्यार करती हो वाट अ सब्प्राइस उसका नाम क्या है आरिया आरिया वाट अनाइस नेम वह भी मुझसे बहुत प्या सार गरती हूं लेकिन पंग है समझ में नहीं आता क्यों करते है इतना प्यार अंची तुम उससे शादी कर लो वो बहुत अच्छा लड़का है यार कंभा मैं उससे शादी करूँ तुम जिससे प्यार करती हो से मैं शादी कि भी किर सकती वो जिससे प्यार करता है वो लड़की मैं नहीं हूं मोना लिसा मोना लिसा वो खौन है वो भी मैं ही हूं तुम क्या बोल रही हो मुझे कुछ नहीं समझ में आ रहा क्या हुआ था मुझे साफसाब बताओ ओ माई गॉड तुमने से गेम समझ लिया है क्या मुझे कुछ नहीं समझ आ रहा है मेरी वज़े से उसकी जिन्दगी बरबाद नहीं होनी चाहिए वह अपनी मा को आज में बहुत प्यार करता है उसकी जिन्दगी में खुशी नहीं चाहिए प्लीज अंजली प्लीज तुम मेरे मदद करो वो वो बहुत अच्छा लड़का है अंजली मैं उसका प्यार जिन्दा रगना चाहती हूं तुम तुम मोनालिसा बनके उसके प्यार को काम्याब करो ना आयू कॉन मैड प्लीज मना मत करो अगर तुम्हें ऐसा नहीं किया तो वो मर जाएगा लेकिन वो मुझे मानेगा क्या जरूर मानेगा मोनालिसा नाम की कोई भी लड़की उससे मिलेगी तो वो यकीन कर लेगा उसका प्यार किसी लड़की से नहीं है उसका प्यार तो एक नाम से है ओकी अब मुझे क्या करना है यह बताओ थैंक्यू सो मच यार आज से तुम्हें मोनालिसा हो वो है बेबी आर्या वाव सुपर मेरे लिए ओके एक मिलेट मैं उससे कॉल करती हूँ हलो हाई मोना हाई आर्या क्या बात है वोगाउट कर रहे हो क्या वोगाउट मैं वोगाउट कर रहो हैं तुम्हें कैसे पता चला गेस रे हो गया मैं तुम्हें देख रही हूं आर्या क्या तुम मुझे देख रही हो लेकिन तुम हो कहां मोना प्लीज बताओ है इतनी जल्दी एक्साइटेड मत हो मैं तुमसे कल मिलूंगी हां सच में हां कल मैं तुमसे जरूर मिलूंगी ठीक है शूर ओके प्रॉमिस ना प्रॉमि यह ऑन्जू मैं जाकर उससे मिलने वाली है सच बोड़ लेकिन मुझे लगता है कई से मुझे देख रही है क्या बात कर रहे है हाँ यार लगता है वोमें पहचान ने वाली होगी हाइअ हाई है यह वोई लड़की है क्या है कोई चांज नहीं पर फोन लगा के देखना कि अरे आरिया है हेलो आरिया क्या हो गया कुछ नहीं ऐसे ही फोन किया था मैं बात में बात करता हूं अर्या शाम को पाटी ना तुम फूल देना और यहां बातली देगी ठीक है या बात है आज पार्टी है क्या बूमी एक बात बताओ तुम्हें कल मेरी प्रेमिका मुझसे मिलने आ रही है वाव रियली कॉंग्रेट तैंक यू इस बात के लिए तो तुम्हें ट्रीट देनी पड़ेगी ठीक है क्या चाहिए फुल बाटली देदें पानी पूरी ओके लेकिन वह तुम्हारी प्रेमिका को देने वाला गेफ्ट मेरी तरफ से होना चाहिए ठीक है अच्छा विए मैं थोड़ा बीजी हूं मैं चलती हूं अभी बाइए भाइए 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 क्या करा टिंगु यह देया किया है मेरी जैसे बॉड़ी चाहिए ना तो तुझे हैवी उठाना पड़ेगा ऐसे उठा ऐसे तब कर्समने कर दिछ सना कर्दसी पुझेए भाइए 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 भामरेए झाल चॉड़ी खशी श्म debate, यह भी मैं एते हैं कि आरिया तुम्हें बहुत अच्छी पार्टी दी मुझे लेकिन अगर तुम्हारी प्रेमिका मिल गई तो तुम मुझे भूल जाओगे ना ऐसी कोई बात नहीं है सच में तुम मुझे नहीं भूलोगे कभी नहीं भूलूंगा उस दिन हमारे अड्डे पे आके बैग वापस लेके गया था भाई यह क्या वो हाँ जो बड़ी पीसे है वो यही है जो नहीं है हाँ हुग हाँ हाँ अट हाँ अब काल अब काई हाँ अहाँछाइ पहाँछाई अहाँछाइ आर्या यह सब लोग कौन थे पाता नहीं मेरे पीछे क्यों पड़े हैं चलो निकलते हैं यहां से हेलो प्रिया कैसी हो तुम मैं तो ठीक हूँ आपने प्यार के बारे में नहीं बताया पर उसकी प्रेमी का मिलेगी यह जरूर बता दिया तुमसे मिलने का बहुत मन कर रहा है पापस आजाओ ना मैं भी तुमसे मिलना चाहती हूँ प्रिया मैं जल्दी ही आऊंगी ठीक है अपना दियान रखना हाँ हाँ दिदी बाइ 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 अब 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 अबड़ आनचु मिया आई अब आए अब आए आई कैसे हमेरे अब ड्रेस वाव आउड यह वाव शुपर्ब ड्रेस है यह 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 लिए अब ड्रेस प्रेस है यह अब अब भुण ये लो, ये गिफ्ट तुम उसे दे देना, अंजू प्लीज, उसे मत खोलना, ये उसे देने वाली मेरी पहली गिफ्ट है, सप्राइस ही रहने दो, तुम उससे बहुत प्यार करती हो, और उसे खोना नहीं चाहती हो, ऐसा नहीं है, मेरी लाइफ में पहली बार प्यार हुआ था, लेकिन मैं खितनी बदलसीब हूँ, अपने प्यार को पाकर भी, उसे अपने आप से दूर कर रही हूँ मैं, इसलिए अपने आसू नहीं रोख पाई मैं, कुछ फूलों को भगवान की याद में चड़ाया जाता है, और दुनिया में कुछ फूल, शमशान में चड़ाया जाते हैं, वैसे ही मेरा प्यार भी है, मैं उसके साथ अपनी जिन्दगी गुजारू, या उसके बिना मर जाओ, सब कुछ उपर वाले के हाथ में है, इसलिए मैंने अपने प मैं गिफ्ट ओपन नहीं करूंगी, या मैंने बहुत कुछ बोल दिया, वहां जाके कोई प्रॉबलम होई तो मुझे कॉल करना, उससे मिलने के बाद अपना नंबर उसे दे देना, और मेरा नंबर डिलीट कर देना तुम, आल दे बेस्ट, आम सॉरी, हाई, हाई, क्या बात है, अब लड़की से मिलने के लिए तो पूरे तयार हो क्या आए हो, जी आ, कैसा लग रहा हूँ मैं, वाउ, सूपर्ब लग रहे हो, थैंक्यू, तुम वो, तुम जिस लड़की को प्रपोस करोगे न, मैं एक बार उससे मिलना जरूर चाहूँगी, मैंने कभी किसी को प्रपोस करते हुए देखा नहीं, इसलिए मैं तुम्हें एक बार प्रपोस करते हुए देखना चाहती हूँ, मेरी लाइफ में कभी कोई ऐसी सिचू कुशन आई ही नहीं, मुझे किसी ने प्रपोस ही नहीं किया अज तक, मैं हमेशा तुम्हें अपनी पलकों पे बिठा के रखूँगा, तुम हसोगी, तो मैं भी हसूँगा, और जब तक मेरे शरीर में जान है, तब तक मैं तुम्हें चाहता रहूँगा, I love you कुछ नहीं, थोड़ा एमोशनल हो गय थी, आर्या, तुम्हें तुम्हारी प्रेविका एक दिर जरूर मिलेगी, उसने तुम्हें पाने के लिए बहुत सारे पुर्ण किये होगे, तुम कहीं भी रहोगे, हमेशा खुश रहोगे, यह लोग, आल दे बैस, मुझे देर हो रही है, मेरी मोना मेरा इंतजार कर रही होगी, मैं तुम्हें शाम को मिलता हूँ, बाए, कर दो चैंग, ठुम्हें को है। बुमी, बुमी. बुमी, बुमी. कर दो कर दियुक्चर रहे जो डिक कर दोस प्टी टेर्झ हिख जह avons material है once वोजुर्स वजव सो नोगा दो जौड़ो जौ तहीं अगाए रहा दो अगाए अगाए अगा दो कर दो थेडि़ें जात्र गवार अंग अब्हों है और दो कि इंप मैंत आपको अब्हूं सबस्क्राइज जाओ आप इसे घड़ ले जा सकते हैं लेकिन इसका अच्छी तरह से ध्यान रखना कि तुम रो क्यों रहे हो कुछ नहीं डॉक्टर ने कुछ कहा क्या यही कहाओगा कि मैं जिन्दा नहीं बजूँगी डॉक्टर भी जूट बोलती है तुम्हें तुम्हारी प्रेमिका से मिलाए बिना मैं कैसे मर सकती हूँ कि मेरी वजह से तुम आज उससे नहीं मिल पाए अरे कोई बात नहीं जाने दो भूमी बट नेक्स टाइम तुम्हें तुम्हारी प्रेमिका पक्का मिल जाएगी ठीक है तो अब घर चलें सब्सक्राइब मेरी वजह से तुम उससे नहीं मिल पाई अन्जु तुम उससे कॉल करके बात करो ना तुम्हारा फोन सुच आफ है इसलिए वो चिंता कर रहा होगा अन्जु अरे नहीं नहीं मैं उससे कैसे बात करूंगी तुम्हें उससे बात करूं नहीं यार अगर मैं इस हालत में उससे बात करूंगी तो उससे जरूर शक हो जाएगा तुम तो मेरी तरह बात करती हो यार बात करो ना तुम नहीं नहीं प्लीज बात करूंगी प्लीज मैं डायल करके देती हो बात करो न मोना, तुम इस तरह से चुप मत रहो प्लीज, मेरी तो जान ही निकल जाएगी कुछ तो बोलो न मोना, प्लीज मैं तुमारी आवास सुनना चाहता हूँ हाई, बोलो मोना तुमारी खामोशी मेरी जान ले रही है, तुम उझसे नाराज हो न? नाराज, ऐसी बात नहीं है, मैं नाराज नहीं हूँ मुझे नहीं लगता तुम मेरी मोना हो, अर्यू मोना बात करो, हाँ अर्या, मैं हूँ नहीं, तुम मेरी मोना नहीं हो, मैं सिर्फ मोना से ही बात करना चाहता हूँ उसे फोन दोना प्लीज बात करो आरिया, मैं ही मोना हूँ बात करो आरिया भले ही मेरी आखोंने मेरी मोना को ना देखाओ लेकिन मेरे दिल ने उसे देख लिया है भले तुम मुझे धोका दे दो लेकिन मेरे दिल को तुम कभी भी धोका नहीं दे सकती प्लीज मैं तुमसे रिक्वेस्ट करता हूं मेरी मोना को फोन दोना मेरी बात सुनो हम उसे किसी भी हालत में धोका नहीं दे सकती तुम्हारे मम्मी पापा भी आज तक मेरी आवास पहचान नहीं पाए लेकिन ये लड़का तुम्हें बीना देखे तुम्हारी आवास पहचानता है तुम उससे दूर हो जाओ लेकिन वो तुमसे दूर नहीं हो पाएगा चाहे तुम जितनी भी कोशिश कर लो उसकी जिन्दगी में सिर्फ तुम ही मोना लीसा बन सकती हो या तो तुम हमेशा उसकी जिन्दगी में मोना लीसा बनी रहो नहीं तो जिन्दगी भर के लिए मोना लीसा को मार डालो मैं उसकी जिन्दगी में नहीं जा सकती उसकी जिन्दगी में जाकर अब जिन्दगी परबाहत नहीं करना चाहती उसकी तुम क्या बोल रही हूं उससे धूर जाते जाते मैं उसके और करीब आ गई हूँ नहीं तो जिंदकी भर के लिए मोना लिशा को मार डालो इस शौट को एक क्लोज भी रखेंगे कैसा है अच्छा तो लगेगा थोड़ा चेंज करो तो अच्छा लगेगा थोड़ा चेंज करो करने के लिए तो यह बहुत अच्छा लगेगा मैं तुमसे कुछ तुम्हारा प्यार बिना देखे ही खत्म हो जाएगा दिल में पैता हुए प्यार को पाने के लिए किस्मत में होनी चाहिए ना जो कि मेरी है ही नहीं आर्याद तुम बुरा बत मानों मैं तुम्हें धोका नहीं देना चाहती मैं खुद को ही अपने हादो धोका दे रही हूँ तुम्हारे साथ जिन्दगी जीना मेरी किस्मत में नहीं है दुबारा एक जर्म होगा तुम्हें तुम्हारे मोना लिसा बनकर तुम्हें ढूटकर तुम्हारे पास आ जाओंगी आर्या मोना क्या हुआ तुम्हें प्लीज बोलने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हारे बिना मैं नहीं जी पाऊंगा, मैं कौन हूँ, कहां हूँ, किस हाल में हूँ मैं, तुम मुझे डूरने की कोशिश मत करो, प्लीज, मेरी जान जब तक रहेगी, तब तक मेरा दिल आर्या ही कहेगा, I love you, आर्या, I miss you in this life, मैं तुम् प्लीज, मोना, चैट, क्या हूँ, आर्या, मेरी आर्या मुझे छोड़के चली गई, यार, मैं उसे बे पना प्यार करता हूँ, लेकिन इतनी महबबत करने के बावजूद भी, वो मुझसे दूर चली जा रही है, यार, सुनो, वो जान पूछ कर तुम्हारा पागल बना रही है, मैंने कहा था, लड़किया ऐसा ही करती है, अब देख तू उसे छोड़ना नहीं, तुम गलत पोल रहे हो, यार, मेरी मोना सब लड़कियों की तरह नहीं है, वो मेरी जिन्दगी में सम्तिंग स्पेशल है, और उसके प्यार में, मैं दीवाना हो गया हो, मेरा दिल पागल हो गया है, मेरा दिल पागल हो गया है, आरे, अपने आपको सम्हाल यार, अरे, यार, तु इतना सोच क्यों हो रहा है, लड़कियां सब एक ही जैसी होती है, बेतर है कि तु भूल जा, हाई, आर्या, क्या भूमी, तुम लगेट सब पैक करके कहां जा रही हो, मैं तुम्हें बताना चाहती थी लेकिन, वो मैं, तुम वैसे ही इतने परिशान थे आजकल, तुम्हें मैंने कितना फोन किया पर फोन ही नहीं लगा, आर्या, मैं गाउं जा रही हूँ, इस हालत में तुम ऐसे ही अकेले काऊ जा रही हो, आओ तुम्हें बाइक पर ड्रॉप कर देता हूँ, तुम क्यों तकलीफ करते हो आर्या, बेकार में, तुम आजकल वैसे ही टेंचन में हो, अरे, कोई बात नहीं है, इसको अपने साथ ले जाओ, इसका मन भी हलका हो जाए अरे, नहीं, परिशान मत हो ये, इस ओके झाट झाल, अरे, कोई बाट सकते हैं, ये, परो आर्या भाट गलजागा कर देंचन में भी हो, इसका मन भी हो, अररी, कर दोग्शवाब्स कर दोके दोगाज़ जाज़ दोग्सा नहीं हो, आरे, क्वास जे जाए, तुम एहीं हो, अरे, क्यों आरा, हो, आरे, आरे, क्यों झाल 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 मुझे यही ड्रॉप कर दो, मैं यहां से चली जाओंगी कोई बात नहीं, बैठो मैं तुम्हें घर तक ड्रॉप कर देता हूँ तुम संबल के जाना, तुम भी ध्यान से जाना आ रहे है, जो हुआ उसे भूलकर नई जिन्दगी जीना, मेरी कोई बात अगर बुरी लगी हो तुम्हें तो अपना समझ कर, मुझे माफ कर देना तुम, तुम्हें तुम्हें तुम्हारी प्रेमी का एक दिर जरूर मिलेगी, अंथे ऐस्यारी जोती हुआ को यहारी, प्रेश्यारी यहारी तुम्हें और सुम्हें है, तुम्हें एप्रेमी का प्रेश्या तुम निए। सब्सक्षक्या निए उख्या, एक उते मैं प्सक्तित्कृ। हाँ बोलो यार हलो आरिया तुम कहा हो अभी मैं हूँ कहीं पर ए तु अभी भी उसके चिंता कर रहा है अरे भाई उसे भूल जा बूल गया हूँ यार सब कुछ भूल गयाँ प्यार यार के चक्कर में मैं बिल्कुल ही पागल हो गयाँ अभी तो कम से कम अपनी मा की सारी इच्छाए मैं पूरी कर सकूँ सुनो आरिया प्रोडूसर कॉल कर रहे थे उसे तुरंट उससे मिलना है तू वहां से जल्दी निकल ठीक है यार मैं जल्दी निकलता हूं दीधी का गाना हम एक बार सुनते हैं हाँ मुझे भी सुनना है मेरी वफा पहचान है मेरी तू है मेरा मैं हो गई तेरी मेरी वफा पहचान है मेरी तू है मेरा मैं हो गई तेरी तू ही वजा मेरी खुशी की तू ही दुआ जिंदगी की तू ही वजा मेरी खुशी की तू ही दुआ जिंदगी की मेरी वफा पहचान है मेरी यह आवास किसकी है क्यों पूछ रहे हो तूं कुछ नहीं ऐसे ही पूछ रहा था यह गाना बड़ा प्यारा है और उनसे में एक बार मिलना चाहता हूँ यह गाना मेरी दिधी ने गाया है अच्छा दिधी वो कहां मिल सकती है दिधी वहां बैठी है यह जो जो भी आवा यह जो जो जुड़ा बड़ा तूं कुछ टूं कुछ यह जो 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 बादिक है भूमी आर्या तुम अभी तक गए नहीं यह सब छोड़ो यह बताओ मोना कहा है क्या तुम्हारे मोना यहां है कहां है वो चलो मैं दिखाता हूं तुम्हें आर्या कहां ने जा रहे हो मुझे आर्या आर्या मेरे बात एक तुम्हारे दीदी कहा है एक तुम्हारी दीदी कहां है एक तुम पागल हो क्या एक वह मेंदी दीडि आ कि अ आ कि अ झाम, ढगांए झाम, झामझार ते पह ऑल प्लब आगी मैं यह ट्यूट बहुत पसंद करती हुआ रहा है पुना मोना तुम मिल्ला चाहते देना अपनी प्रेमिका से तलो आज मिल्लो तुम मैं मरने वाली हुँ अर्या तुमारे साथ जीवन जीना मेरी खिसमत महीं आज तुम मिले मुझे और आज तुम्हें छोड़के जा रही हुँ इतना ही साता हो मारा मैं बहुत बन नसीव हु अर्या मेरी किसमत में तुम्हारा सच्चा प्यार पहुपत यह लेकिन तुमसे वादा है अगले जनब मैं ज़नूर मिलूँगी तुम्हें प्यार का मतलब उस्से जद्धा तुम्हें और मेरे बिल्कुल जी नहीं पाऊंगा बिए तुम्हें प्यार करता हूं नहीं आर्या तो घुट हो रही है तुम अपनी जिन्दगी क्यों करना चाहते हो तो इसी बात मत करो कोई बात नहीं आर्या अगर मैं तुमारी बाहूं में मर जाओ तो सब से लच लसीभा होंगी मैं अम मैं टे इस रहए नहीं मोंळा मैं तुम्हें कभी दूर जाने नहीं दूंगा मैं कोई और तुम जिन्दगी में एक साथ जिएंगे मोना कि मरेक साल तो क्या एक मिनिट के लिएiversoु कि नहीं और यूम्हें मेरी मोनां!! आर्यां... मेर्स अवह से अ्युgae नुड़ी नोड्य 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 उटो, divert jours मोना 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 देखना बेटा, तुम्हारी मोनालिसा वापस आएगी, वो एक दिस जरूर आएगी आर्या, मोना, क्या तुम मुझसे इतना प्यार करते हो, आर्या, मुझे विश्वासी नहीं हो रहा, मैंने कहा था न तुमसे, तुम्हारी मोना, कितनी प्यारी है, भगवान, तुम दोनों की जोड़ी ऐसे ही सलाम मत रखे, हमेशा खुश रहो बेटा, कितनी जोड़ी इतना तुम मेशी आर करते है, प्यारी है, यॉल आएगी, चि liste करते हैं, रझाल आरे हाँ, प्यारी हो रहो राता है, तुम झाले हो, आर्या, किताूम चうनाएाँ यहारी है, च?. झाल